नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है सड़क हादसे भूस्खलन की चपेट में तीन लोग जो है आ गए, जिससे उनकी जो है जान गई है। तो कहाँ की न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि भूस्खलन के बाद हाईवे से हटा रहे थे मलबा, मलबे की चपेट में आने से तीन की जो है मौत। तस्वीर जो है आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से न्यूज़ है कि भूस्खलन के बाद मलबा हटाने के दौरान मलबे की चपेट में आने से तीन व्यक्तियों की मौत हो गई है। इनमें दो पोकलेन मशीन के जो है ऑपरेटर हैं और एक टैक्सी चालक है जो घटना के वक्त वहां आ गया था। हादसा पांवटा साहिब शिलाई मिन्स हाईवे पर जो है हुआ है। गत दिवस हुए भूस्खलन के बाद यहां मलबा हटाने का काम चल रहा था। तीन व्यक्तियों की मौत के अलावा हाईवे के निर्माण कार्य में लगी एक पोकलेन मशीन भी क्षतिग्रस्त हुई है। बताया जा रहा है कि हादसा सोमवार सुबह ग्यारह बजे हुआ है। अब तक जो है जो जानकारी प्राप्त हुई है उसके अनुसार हाईवे से मलबे को हटाया जा रहा था। इसी दौरान जो है यू के टी ए जीरो उनतीस चार की जो है टैक्सी ड्राइवर भी ये देखने के लिए घटनास्थल पर पहुंच गया कि कितनी देर में मलबे को हटाया जाएगा। पोकलैन ऑपरेटर अशोक कुमार व जितेंद्र की चौपाल अस्पताल ले जाते वक्त रास्ते में ही मौत हो गई। इसके अलावा टैक्सी ड्राइवर की पहचान साठ वर्षीय कान सिंह के तौर पर की गई है। ये भी जानकारी मिली है कि टैक्सी जो है अटाल से देहरादून की तरफ जा रही थी। टैक्सी मालिक खुद आगे जाकर ये चेक करने गया था कि कितने पत्थर गिरे हुए हैं। बता दें कि हाईवे के निर्माण कार्य का जिम्मा धतरवाल कंपनी द्वारा किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ हिमाचल प्रदेश के जो है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में जो है ये सड़क हादसा हुआ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।